लाइफ टीवी एक्स्प्रेस खबर पल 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 प्ल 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 सिद्धार्थनेगर जिले में तीसरे चरण का मद्दान जारी है जिले में कोविट के मरीज बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं लेकिन ग्राम पंजाज चुनाओ को लेकर लोगों में भारी उस्सा है सुबह से ही जिले के सभी बूतों पर लंबी डंबी कतारें देखने को मिल रही है धूप बहुत तेज है जैसे जैसे वक्त बीत रहा है इसकी तपिश बढ़ती जा रही है लेकिन मद्दातों में नहीं कुरोना का खौफ है और नहीं गर्मी मद्दातों के उस्सा को कम करभा रही है कुरोना को देखते हुए भीड़ कत्था ना हो और मद्दान के समय सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो इसके लिए जिला प्रिशासन की तयारी साफ दिख रही है लोगों के चेहरों पर मास्क तो दिख रहा है येकिन सोशल डिस्टेंसिंग बिल्कुल नहीं दिख रही है पुलिस लोगों को हटाती है कुछ समय बाद लोग घिड़ की शक्र फिर ले लेते हैं इस बार लोग शेतर के विकास को लेकर वोट कर रहे हैं कुछ यूआ वोटर जो पहली बार वोट करने आए हैं उन्होंने बताए कि वे चाहती हैं कि शाहर की तरह उनके गाउं का भी विकास हो जो भी जीत कराए वो गाउं में सलक नाली का नेमाल कराए सिधार्थ नगर से सबाधाता अजहार हुसाइन फारु की ये रिपाउट चाहती है किसको उट मतलब जो आप उट करेंगे तो क्या आपके जहन में है मैं उट देना जिसे चाहती ही जो मेरे देश का मेरे गाउं का भी कास करें साड़क बनवाए नाला मेरे गाउं में बनवाए अच्छे से भी कास करें बस यही है कि अमदेंगे, हम सब देख्वाल करें, हमारे गाहुं का कोई है, अर वो, अच्छे से हम उसी को ओट देना चाहते हैं, तो आपने जो ओड किया है, वो किन चीज़ों को किन बातों को जहन में रखे आपने ओड किया है? हम लोग के वहाँ भी सडक सही नहीं है, हमारे यहां का अगर परधान जी जाएंगे, तो हमारे यहां किस नाली सडक सब बन जाएगी, अच्छी सी हो जाएगी, हम लोग को भी आराम हो जाएगा. तुम तो विकास जहन में ले करके आपने ओड किया है? करना जब हमारे यहां प् distress कि कर्म लेका जाएगी.